Hello everyone, welcome to Ruchika's Good Food. आज मैं लेके आई हूँ हम सबकी फेवरेट strawberries. Strawberries सबको बहुत पसंद होती हैं, बच्चों से लेके बड़ों तक। तो चलिए आज हम बनाते हैं स्ट्रॉबेरी से कुछ नया। तो आज हम बनाते हैं STRAWBERRY SMOOTHIE. तो चलिए आज फटाफट बनाते हैं क्योंकि बच्चे बहुत खुश होने वाले हैं आज। सबसे पहले यहाँ पे आपको फ्रेश strawberries लेनी है 400 ग्राम। अगर आपके पास फ्रेश strawberries नहीं है तो आप उसका एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें यहाँ पे स्ट्रॉबेरी के ऊपर की जो डंडी होती है उसको काट के अलग करना है और स्ट्रॉबेरी को हमें यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। हमें सभी strawberries को यहाँ पे ब्लेंडिंग जार में डालकर उसमें 3 टेबलस्पून शुगर ऐड कर कर उसको अच्छे से ब्लेंड करना है। ये देखिए हमारी स्ट्रॉबेरी का प्यूरे रेडी है। अब हमें एक ठंडे बर्तन में 250 ग्राम ठंडी व्हिप्ड क्रीम ऐड करनी है। अब हम व्हिप्ड क्रीम को ब्लेंडर की सहायता से ब्लेंड करेंगे और हो सके तो एक ही डायरेक्शन में ब्लेंड कीजिएगा। अब हम ब्लेंडर की स्पीड को धीरे से बढ़ाते हुए तेज करेंगे। व्हिप्ड क्रीम को हम ब्लेंडर की सहायता से 2 से 3 मिनट तक ब्लेंड करेंगे और उसके बाद इसका क्वांटिटी डबल हो जाएगा। आप यहाँ पे विस्क की सहायता से भी इसको ब्लेंड कर सकते हैं। अब हम इसमें जो स्ट्रॉबेरी का प्यूरे तैयार किया था वो डालेंगे। हम थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी का प्यूरे बचा लेंगे अंत में गार्निशिंग के लिए। दोबारा से इसको ब्लेंडर की सहायता से 1 मिनट के लिए ब्लेंड करेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना है वरना इसमें से मक्खन निकल आएगा। अंत में इसे स्पैटुला की सहायता से क्लीन कर लीजिए और हमारी STRAWBERRY SMOOTHIE is ready. सबसे पहले हम यहाँ पे ग्लास में स्ट्रॉबेरी का जो प्यूरे बचा हुआ था वो ऐड करेंगे। अगर प्यूरे में स्ट्रॉबेरी के कुछ स्मॉल पीसेस रह भी गए हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब जो हमारी STRAWBERRY SMOOTHIE का जो मिक्सचर था उसको हम सर्विंग ग्लास में डालेंगे और ऊपर से थोड़ा थोड़ा खाली छोड़ेंगे। इतनी क्वांटिटी में से हम 4 ग्लासेस स्मूदी तैयार कर सकते हैं। अब हमें ग्लासेस को फॉइल से या क्लिंग रैप से अच्छे से कवर करना है ताकि इसके अंदर एयर ना जा सके और इसको 15 से 20 मिनट के लिए रेफ्रिजरेटर के अंदर रखना है। 15 मिनट हो चुके हैं। अब हमने अपने ग्लासेस को फ्रिज से निकाल लिया है। अब हम अपनी STRAWBERRY SMOOTHIE को चॉप्ड स्ट्रॉबेरी से ऊपर से गार्निश करेंगे। अगर आप चाहें तो ऊपर से आप व्हिप्ड क्रीम से भी गार्निश कर सकते हैं। So enjoy this strawberry smoothie with everyone.
Thank you friends for watching my video. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। And please subscribe my channel and press the bell icon to get the new notification on my upcoming videos. Thank you. Bye.